कोंजीवा। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि कोंजीवा शब्द का मतलब क्या होता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जापानीज में इसको कहते हैं नमस्कार। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं वो जापानीज टेक्निक कि किस तरीके से वहां के स्टूडेंट अपने आप को इतना ज़्यादा डेवलप्ड उन्होंने कर लिया। ऑब्वियसली आज वो कंट्री इतनी ज़्यादा हाईली डेवलप्ड है लास्ट सेवेंटी ईयर्स में, जहां पे पहले कुछ भी नहीं था। जब अमेरिका ने उस पर हिरोशिमा और नागासाकी पे एटम बम गिराया था, उसके बाद उनकी इकोनॉमी पूरी कोलैप्स हो चुकी थी, बहुत सारी चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स वहाँ क्रिएट हो गई थी। सिर्फ लास्ट सत्तर सालों में उन्होंने किस तरीके से अपने आप को इतना ज़्यादा ग्रोथ करा कि उनकी कंट्री हाईली डेवलप्ड हो गई और वहाँ पे वो सारी टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, वो सारे चीज़ें अवेलेबल हैं जो लाइक इन फ्यूचर इंडिया या फिर अदर कंट्रीज बहुत टाइम बाद लेके लाइक इंप्लीमेंट करने की सोचती है। तो आज के इस वीडियो में अगर आप स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, और स्टूडेंट नहीं भी है तभी ये वीडियो देखिए, क्योंकि आपको बहुत मजा आएगा कि किस तरीके से जापानीज लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा इंप्रूव करते हैं। तो दोस्तों, नंबर वन पॉइंट है काइजन। काइजन का मतलब होता है कि आप अपने प्लान को बहुत छोटे-छोटे पार्ट में स्प्लिट कर लें। एक्चुअली अकाउंट्स में मैं बच्चों को पढ़ाता भी था पीरियोडिक प्रिंसिपल, जैसे उनका काइजन प्रिंसिपल है वैसे इंडिया में अकाउंट्स में पीरियोडिक प्रिंसिपल है कि जब भी कोई चीज़ आप सेट करते हैं ना, लॉन्ग टर्म डिस्टेंस को बहुत छोटे-छोटे पार्ट में स्प्लिट कर लीजिए। एग्जाम्पल देने के समझाने की कोशिश करता हूँ। एज अ स्टूडेंट जब आप सोचते हैं कि हाँ यार मुझे ये पूरी बुक खत्म करनी है, आपके पास माइंडसेट होता है कि कितने दिन बचे हैं एग्जामिनेशंस को, आपको लगता है एग्जामिनेशन में अभी तीन महीने हैं, यानी कि 90 डेज मेरे पास हैं और ये पूरी बुक खत्म करनी है, चिल आउट, आराम से हो जाएगा। दिन पास होने लगते हैं, होने लगते हैं, एक महीना निकल गया, फिर आप दूसरे महीने में सोचते हैं अरे यार अब तो दो महीने बचे हैं, कोई बात नहीं, हो जाएगा। उस टाइम भी आपका सिर्फ टारगेट क्या होता है, दो महीने एक बुक, तीन महीने एक बुक। लेकिन जो जापानीज होते हैं वो काइजन प्रिंसिपल फॉलो करते हैं, मतलब बहुत छोटे-छोटे पार्ट में वो करते हैं क्या, आज की डेट में मुझे एक चैप्टर कवर करना है, आज की डेट में मुझे सिर्फ एक पेज पढ़ना है। अगर मैं इसको जनरल भाषा में समझाऊं तो अगर ओपेसिटी के लिए, जैसे जनरली हम सोचते हैं कि यार मुझे पाँच किलो वजन कम करना है इस एक महीने में, तो हम पूरा एक महीने में पाँच किलो वजन का टारगेट लेके चलते हैं। लेकिन जापानीज क्या करते हैं, एक दिन में दो सौ लाइक दो सौ पचास ग्राम, सौ ग्राम, you know, इस तरीके का टारगेट बना के चलता है कि मुझे सिर्फ एक दिन में इतने ही कम करने हैं। तो ये चीज माइंडसेट रहता है। अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं, ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी हमारे भारत में बहुत ज़्यादा है, लेकिन इंग्लिश की सबसे ज़्यादा चैलेंजेस हैं। लेकिन हम पूरा इंग्लिश सीखने में फोकस करते हैं एज कंपेयर टू कि मुझे दस वर्ड मीनिंग ही याद करनी है। मतलब आपका ये टारगेट होना चाहिए कि आपकी इंग्लिश तब आ जाएगी जब आप ये दस वर्ड मीनिंग याद कर लेंगे। तो काइजन एक प्रिंसिपल है जो वहाँ के स्टूडेंट्स, वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, जो हर काम को बहुत छोटे छोटे पार्ट में स्प्लिट करते हैं और उस तरीके से वो अपनी लाइफस्टाइल को बहुत आगे बढ़ाते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट जो है सेविंग। सेविंग से मुझे याद आया कि जब जापानीज लोग, जब उनकी कंट्री बिल्कुल कोलैप्स हो चुकी थी, तो वहां के प्राइम मिनिस्टर ने लोगों को इनकरेज किया कि आप पैसे को सेविंग करिए। सेविंग हुई जिससे डेवलप हुआ, वो पैसे लोगों को आसान इंटरेस्ट पे लोन दिए गए, जिससे डेवलपिंग बहुत ज़्यादा स्टार्ट हुई। तो सेविंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा इजी प्लान ऐप से, जहाँ पे आप अपनी गोल बेस्ड सेविंग कर सकते हैं। आपका गोल हायर एजुकेशन हो सकता है, आपका गोल मोटरसाइकिल लेने का हो सकता है, आपका गोल लैपटॉप लेने का हो सकता है, और यहाँ पे आपको रेगुलर बैंक अकाउंट से दो गुना रिटर्न मिल सकता है। और बेस्ट पार्ट ये है कि यहाँ पे आप अपनी इन्वेस्टमेंट सेविंग सिर्फ सौ रुपए से कर सकते हैं, जो कि आपका सारा पैसा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लिक्विड फंड में जाके इन्वेस्ट होता है। और दोस्तों लास्ट तेरह साल में अगर आप अपना पैसा इन फंड्स में रखते हैं तो कभी आपको लॉस नहीं होता। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए इस ऐप को डाउनलोड करिए और उसके बारे में डिटेल लीजिए और वहां पे अपने मनी को सही जगह इन्वेस्ट करिए। और दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है जो जापानीज हमेशा फॉलो करते हैं, वो है फाइव एस। फाइव एस का मतलब होता है कि like sign, set an order, sort, standard and sustain. तो सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा सेट एंड ऑर्डर को। सेट एंड ऑर्डर का मतलब होता है कि जो चीज जहां से ली जाए वहीं रखी जाए। ऑब्वियसली स्टार्टिंग में ये चीजें मैनेज करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगी, जैसा कि कल मुझे क्या पढ़ना है उसके लिए आज आप अगर आपने 10 मिनट 15 मिनट निकाला कि पूरे दिन का मेरा टाइम टेबल क्या होगा, अगर आपने कहीं लिखा तो शायद ये आपको स्टार्टिंग में लगेगा यार 20 मिनट 15 मिनट तो इसी में चले जाते हैं, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जो आपकी रूटीन का पार्ट हो जाएगा और आपको हर चीज़ें नेक्स्ट डे पता होंगी, मुझे कौन सी चीज़ क्या करनी है, कौन सा सामान मेरा कहाँ रहता है, ढूंढने में आपका जो डिसगाइज टाइम गैपिंग हो जाती है उस चीज़ की बचत होगी। तो इस चीज़ को फॉलो करते हैं सेट एंड ऑर्डर में। और नेक्स्ट मैं बात करूंगा शॉर्ट। शॉर्ट को उन्होंने इस तरीके से एक्सप्लेन करते हैं वो लोग कि जो चीज़ ज़रूरत है, मतलब छटाई, मतलब शॉर्ट का मतलब होता है कि छटाई करते हैं वो लोग हर चीज़ की, कि जो चीज़ ज़रूरत है वही चीज़ रखनी है, जो चीज़ ज़रूरत नहीं है उसे अपने से दूर रखना है। मान लीजिए आपके टेबल पे हमेशा पचास किताबें पड़ी रहती हैं, लेकिन उसमें से शायद आप हमेशा रोज की तीन चार बुक्स ही पढ़ें, बाकी की बुक्स वैसी की वैसी रखती हैं, इसीलिए वो हमेशा उन बुक्स को सेल्फ में कवर्ड में डाल के रख देते हैं और सिर्फ वो पांच बुक ही अपने टेबल पर रखते हैं, जिससे एक पॉजिटिव वाइब्स भी आती है, आपको डर भी नहीं लगता कि भाई मुझे इतना सारा कुछ पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिससे वो हमेशा शॉर्ट में फॉलो करते हैं कि छटाई भी बहुत ज़रूरी है। हम अपने माइंड में बहुत सारी चीज़ें, डे की एक्टिविटी में जब दिन निकलता है, स्टूडेंट लाइफ में पढ़ाई कम, टेंशन्स बहुत होती है, तो उस टाइम उस चीज़ को वो लाइक कट करते हैं और जो चीज़ ज़रूरत है उसी को अपने पे अप्लाई करते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है एस साइन। साइन का मतलब होता है सफाई करना। देखिए अभी नॉर्मली अगर मैं बात करूं इंडिया में, अगर आप आ, किसी बच्चे से बोल दें कि भाई तुम ये सफाई करो, या किसी आ, अगर आप ऑफिस कल्चर में बिलीव रखते हैं और ऑफिस में अगर कोई जिसकी जॉब लाइक अपना काम खत्म हो गया और उसे बोले भाई अपना तुम डेस्क साफ कर लो, तो शायद वो नेक्स्ट डे से आपकी जॉब नहीं करेगा। बट में ऐसा नहीं है, लोग वहाँ पे आ, अपना क्लीनेस बहुत ध्यान रखते हैं। आपको शायद ये जान के हैरानी होगी, मैं फैक्ट्स नहीं बता रहा हूँ खैर वीडियो में, बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो सुन के आपको बड़ा लगेगा कि यार ऐसी चीज़ें होती हैं। लोग काम करने के you know ऋणी होते हैं, मतलब चाहते हैं अपना श्रम दान करते हैं कि मैं खाली बैठा हूं मुझसे काम करवाओ, मैं खाली बैठा हूं मुझसे काम करवाओ। अगर उसका काम हो गया है तो बाथरूम साफ करते हैं, भाई खुद का बाथरूम साफ करना, डेस्क साफ करना, दूसरे से बोलते हैं कुछ काम बचा है तो दो, मैं काम करना चाहता हूं। Japanese I believe in the work progress. So actually वो हमेशा चाहते हैं कि साफ सफाइयत पे ध्यान रहे, जो जहां भी बैठे जहां भी रहे वो चीज क्लीन हो ऑब्वियसली। और दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है वो है ऐसा, वो है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड का मतलब होता है जब मान लीजिए कोई भी चीज़ हमें करनी है उसको उसी रूल्स के अकॉर्डिंग करना है। जैसे अगर आपको एक बुक एक महीने में कवर करनी है तो उसको स्टार्टिंग वन मंथ से ही देना है, ना कि लास्ट के दो दिन पढ़ेंगे और चैप्टर खत्म। नहीं, ये चीज़ फॉलो अप नहीं करनी है। हमेशा वो रूल्स के बहुत पक्के होते हैं। जैसे अगर रात को एक बहुत फेमस स्टोरी है कि दो लाइक दो लोग जा रहे थे रास्ते से और सामने रेड लाइट हो गई, तो इंडियन ने कहा भाई चलना रात के बारह बजे कौन देख रहा है, तो उसने कहा नहीं। शायद अगर कोई दूर बच्चा रात को इस टाइम अपनी विंडो से हमें देख रहा होगा तो ये समझेगा कि नाइट में ट्रैफिक रूल्स तोड़ना अलाउड है, तो मैं ये गलती मैं नहीं करूंगा। तो स्टैंडर्ड कितनी इंपॉर्टेंट होती है ये आप उनसे सीख सकते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है वो है सस्टेन। सस्टेन का मतलब होता है डिसिप्लिन। डिसिप्लिन लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। एक स्टूडेंट लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में या किसी भी जगह पे आप काम कर रहे हो उसका डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट है। डिसिप्लिन इन द सेंस ये नहीं कि आपने अपना काम किया और खत्म कर लिया, बस चीजें मेरी तो निपट गई, नहीं। डिसिप्लिन का मतलब होता है उस चीज को उसी ऑर्डर में करना। अगर मैं बात करूं डिसिप्लिन के बारे में तो जापानीज का डिसिप्लिन आज से सत्तर साल पहले से था, जब अमेरिका ने उन पर बम गिराया हिरोशिमा और नागासाकी में। बम गिरने के बाद उन्होंने सरेंडर कर दिया अमेरिकन के सामने कि भैया आप लाइक पूरी तरीके से वो टूट चुके थे। तब अमेरिकन ने उनसे कहा कि भाई तुम जो है अपनी मिलिट्री बिल्डअप नहीं करोगे। इससे एक बेनिफिट भी हुआ जापानीज को। इससे बेनिफिट ये हुआ कि अपनी पूरी इकोनॉमी का, जीडीपी का बहुत लार्जर अमाउंट वो अपनी फोर्स पे नहीं लगाते, वो सिर्फ डेवलपमेंट में लगाते। जैसे अगर मैं बात करूं इंडिया की, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना हमारी नेबर कंट्री, क्योंकि हम तीनों के पास एटम बम है, सब एक दूसरे से लाइक you know war पे रहते हैं, तो अपना ज़्यादातर पार्ट वो किस पे खर्च करते हैं, मिलिट्री पे, जो कि बहुत ज़्यादा इकोनॉमी का। अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा वो अपना जीडीपी का पैसा वो मिलिट्री पे खर्च करते हैं। सो that's why Pakistan, अगर अगर आप बात करें जीडीपी की ग्रोथ पे, जापानीज जो है वो थर्ड रैंक पे आते हैं उनकी ग्रोथ पे, अमेरिका, चाइना, फिर जापानीज, और इंडिया भी फिफ्थ रैंक पे है। लेकिन पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं तो टॉप फिफ्टी में भी नहीं घूमती हुई दिखती। तो कहीं ना कहीं जापानीज को इस चीज़ का बेनिफिट हुआ कि अमेरिका ने कहा कि तुम अपनी मिलिट्री बिल्डअप नहीं करोगे, हम तुम्हारी हेल्प करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हुआ कि अगर तुम पे कोई अटैक हुआ तो हम तुम्हारी हेल्प करेंगे। तो जापानीज जिससे बड़े खुश हो गए, क्योंकि वो एक, एक टापू आइलैंड है बेसिकली, दस करोड़ की तो उनकी आबादी है टोटल। तो वहां पे क्या है, वो अपनी बाउंड्री किसी से शेयर भी नहीं करते, ना साउथ कोरिया से, ना नॉर्थ कोरिया से, चाइना से भी नहीं, उधर रशिया से है भी तो, बल्कि अगर मैं बात करूं ज्योग्राफिकली थोड़ा डिस्टेंस नजदीक है, लेकिन वो एक आइलैंड है तो उनको ज्यादा डर भी नहीं होता इन चीजों का। तो बेसिकली वो ऑब्वियसली मिलिट्री फोर्स था सारा, और जब मिलिट्री को बंद कर दिया अमेरिका ने तो सारे लोग उठ के कहाँ कहाँ गए, काम करने के लिए आ गए। और जब काम करने आए तो पहले टोयोटा कंपनी सिर्फ लाइक फोर्स के लिए गाड़ियां बनाती थी, जो कि वहां बंद करके उन्होंने आम लोगों के लिए गाड़ियां बनाने लग गई, तो ऑब्वियसली वो कितनी वैल्यूएबल चीजें होंगी। फिर साथ में सोनी कंपनी पहले फोर्स के लिए वर्क करती थी, उनकी आर्मी के लिए। उसके बाद उन्होंने कैमरा बनाना, कमर्शियल चीज़ें सारी स्टार्ट कर दी। तो बेसिकली अगर बात की जाए तो वर्क फोर्स में जो उनका जो साइन वाला वर्ड है वो कहीं ना कहीं डिसिप्लिन की फोर्स से आई। वहीं से लोग उठ के आगे कमर्शियल में आ गए, कॉर्पोरेट में आ गए, वहां पर बिजनेसेस शुरू करे, फैक्ट्री शुरू करी। तो ये वो लोग थे जिनका ट्रेनिंग जो था वो मिलिट्री था, क्योंकि वहां पे उनको अब काम करना नहीं है, अब काम उनको देश के लिए करना है। तो ऑब्वियसली वो डिसिप्लिन कैसे आप हटा सकते हैं। वो कहते हैं ना, एक स्टोरी है वो वाली हाथी वाली स्टोरी कि एक हाथी का बच्चा होता है, तो जब वो जब उसको पिलमान उसको क्या करता है, हमेशा बांध देता था और एक जंजीर, मोटी सी जंजीर लगा के उसके पाँव में बांध के खूंटे से बांध दे। हाथी हर रोज उसको तोड़ने की कोशिश करे, हर रोज तोड़ने की कोशिश करे, लेकिन जंजीर मजबूत थी, वो तोड़ नहीं पाता था और वो थक हार के हाथी बेचारा बैठ जाता था। तकरीबन हर रोज आठ दिन, दस दिन, बारह दिन वो करता रहा, लेकिन कभी जंजीर टूटी नहीं। लेकिन वो पिलमान जो था उसको टेक केयर करने वाला, वो हर रोज उसके पाँव में जंजीर बांध के खूंटे से बांधता था। लेकिन एक दिन क्या हुआ, वो भूल गया उसकी जंजीर कहाँ गई, खो गया। अब वो टेंशन में कि भैया आज तो हाथी निकल जाएगा। तो उसके दिमाग में एक आइडिया आया, वो क्या किया, चुपचाप गया, उस हाथी के पाँव में उसने अपना हाथ हिलाया, वहां किया और खूंटे पे जाके अपना हाथ घुमाया और जाके सो गया। हाथी ने क्या सोचा, हाथी ने सोचा कि आज भी ये बांध कर गया है, और हाथी वहीं पे बैठा रहा चुपचाप से। और सुबह उठ के देखा पिलमान, तो उसने देखा कि वहीं पे वहीं है। तो दोस्तों ये थी प्रैक्टिस कि जो उन्होंने उतना टाइम अपने आप को आर्मी फोर्स में दिया, वो चीज़ यहाँ पे चेंज थोड़ी हो जाएगी, वही रूल यहाँ पे बिल्डअप करी। अगर आप, अगर मैं बात करूँ जापानीज की, तो वहाँ पे समय से पहले पहुँचना, लोग उसको तालियां या फिर उसके लिए अप्रिसिएशन नहीं देते। लोग ये मानते हैं कि तुम अपना टाइम पे आने वाले थे इसलिए तुम समय से पहले आए। वो हमेशा एक सेकंड भी लेट नहीं होते। उनकी ट्रेन्स की बात करूँ, वहाँ की जो बुलेट ट्रेन की, उनका एवरेज लेट ड्यूरेशन भी सिक्स सेकेंड है। अगर उससे अगर पाँच मिनट लेट हो जाए वहाँ की ट्रेन तो लाइक हेडलाइंस बन जाती है वहाँ की न्यूज़ चैनल्स और टीवी में। तो आप समझ सकते हैं कि टाइम के कितने पंक्चुअल हैं। और as a student life time management हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि कहीं ना कहीं हम उससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा डिनाई करते हैं। दोस्तों अगर मैं बात करूं तो जापानीज लोग तीन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करते हैं, वो है तलवार की ताकत, रत्नों की ताकत और दर्पण की ताकत। तलवार की ताकत वो हमेशा अपने फोर्स को, अपने आप को स्ट्रांग बनाने के लिए करते हैं। रत्नों की ताकत ऑब्वियसली ज़्यादा पैसों को मानते हैं कि ऑब्वियसली जब पैसा होगा तभी होगा। इसी वजह से आज उनकी जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादा डिक्लाइन करती है। 1.4 रेट से उनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन कर रही है। जहां हर एक कंट्री की आबादी बढ़ रही है, उनकी आबादी गिर रही है, क्योंकि वो ज़्यादा मोर फोकस्ड है कि सिर्फ पैसों पर। तो अगर मैं बात करूँ तो पॉपुलेशन का गिरना सिर्फ यही एक कारण नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी उस कंट्री में और भी अलग अलग अपने चैलेंजेस है। Because आप ये सोचेंगे कि डेवलप्ड कंट्री के कोई चैलेंजेस नहीं होते, तो उनके भी अपने बहुत चैलेंजेस होते हैं डेवलप्ड कंट्री के। डेवलपिंग के अलग हैं, डेवलप्ड के अलग। जैसे अगर मैं बात करूं डेवलपिंग कंट्री, छोटा एग्जांपल देता हूं इकोनॉमिक्स का, हम ज़्यादा लाइक इन्फ्लेशन के पीछे मरते रहते हैं, अरे महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई, और उन कंट्रियों में रिसेशन का बड़ा मार रहता है। वो सोचते हैं कि सामान तो बन जाएगा, बेचेंगे कहाँ, रिसेशन कोई खरीदने वाला ही नहीं है। इसीलिए अगर बात करूँ यूएस वगैरह में, वेस्टर्न कल्चर में, तो वो लोग खर्च करने पर ज़्यादा बिलीव करते हैं, लेकिन प्रोडक्ट तो बहुत है भैया, इसको कंज्यूम करो, रोटेशन में लाओ। तो हर एक कंट्री के अपने अपने चैलेंजेस हैं। नेक्स्ट, दर्पण पे बिलीव रखते हैं। अगर एक जापानीज ने अगर आपको जवान दे दी तो वो उस टाइम को टाइम पे करके दिखाएगा। ये चीज उनका एक कहना है कि आईना दर्पण। तो बेसिकली थ्री प्रिंसिपल्स को हमेशा फॉलो करते हैं। और अगर आप भी उनसे कुछ सीखना चाहते हैं। बहुत सारी बुराइयां उनमें हो सकती हैं, लेकिन वी आर इंडियंस, तो हाँ, हमेशा एक मिक्स्ड इकोनॉमी है इंडिया। तो मिक्स्ड इकोनॉमी में इंडिया क्या फॉलो करती है कि भाई सोशलिस्ट इकोनॉमी और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की अच्छाई ले लेती है और उनकी बुराई हम नहीं लेते। तो इसीलिए हम उनसे क्या सीख सकते हैं जब स्टूडेंट लाइफ में, वो आपको शायद समझ आ गया होगा कि तीन चीज़ अगर मैं बात करूं, वो हमेशा अपने आप को लाइक प्रिंसिपल मैनेजमेंट पे फोकस रखते हैं कि अपनी चीज़ों को बांध के रखा हुआ है। ऐसा नहीं कि जो चीज़ हो रही है ऑटोमेटेशन मोड में नहीं चलते कि जो चीज़ चल रहा है उसे चलने दो, नहीं, वो हमेशा अपने आप को प्रिंसिपल्स के बांध रखते हैं। ये फ्लेक्सिबिलिटी हो सकती है, जैसे आज आपकी तबीयत खराब हो गई तो आप स्कूल नहीं जाएंगे, लेकिन आपके प्रिंसिपल में है कि सुबह सात बजे के स्कूल जाना है, तबीयत खराब हो गई तो नहीं गए, दिस इज अ फ्लेक्सिबिलिटी. तो मुझे लगता है कि एज अ स्टूडेंट लाइफ आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से जापानीज से हम लोग क्या सीख सकते हैं। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए, और साथ में आपने अभी तक इजी प्लान ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, जाइए उसको इंस्टॉल करिए और अपने पैसे को सही तरीके से इन्वेस्ट करिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।